Hey guys, welcome back to my channel. Guys, आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं designer kurti for regular wear, जिसके लिए यहाँ पर मैंने प्लेन रियन का फैब्रिक लिया हुआ है जो है three metre. So guys, let's get started. देखिए, सबसे पहले फैब्रिक को हमने इस तरह से फोर फोल्ड किया हुआ है और टोटल लेंथ मैंने ली है इसकी फिफ्टी इंचेस। अब यहाँ से हम मार्किंग करना स्टार्ट करेंगे। तो शोल्डर का पार्ट मैं लूँगी सेवन इंचेस, आर्म होल भी मैं लूँगी यहाँ पर सेवन इंचेस। उसके बाद हम दोनों पॉइंट्स को जॉइन करते हुए लाइन ड्रॉ करेंगे। अब देखिए, यहाँ पे लेना होगा हमें चेस्ट का पार्ट, तो वो मैं लूँगी यहाँ पे इलेवन इंचेस। यहाँ पे चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसे डिवाइड बाई फोर कर लेना है, प्लस उसमें हम टू इंचेस ऐड करेंगे सीविंग अलाउंस के लिए। ऊपर से कमर की लेंथ है फिफ्टीन इंचेस, तो फिफ्टीन पे हमें एक मार्क कर लेना है। और यहाँ पे आएगी हमारी कमर की चौड़ाई, वो मैं लूँगी टेन इंचेस। उसके बाद हमें दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेना है। इस पॉइंट को हमें क्रॉस में एक्सटेंड कर लेना है हमारी लेंथ तक। तो इस लाइन को हमें नीचे तक क्रॉस में एक्सटेंड करना है। आर्म होल मैंने लिया था सेवन इंचेस, उसका हाफ होता है थ्री पॉइंट फाइव, तो थ्री पॉइंट फाइव पे हमें एक मार्क करना है। यहाँ से हमारा आर्म होल का कर्व शुरू होगा, तो राउंड शेप देते हुए हम आर्म होल को ड्रॉ कर लेंगे। नेक की चौड़ाई मैं लूँगी यहाँ पे फोर इंचेस और लेंथ मैं लूँगी यहाँ पे टू एंड हाफ इंचेस। उसके बाद हमें दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए राउंड शेप ड्रॉ करना है। इस तरह से हमने नेक को ड्रॉ कर लिया है। तो इस पार्ट को हमें कट करना है। तो इस तरह से हमने कट कर लिया है। अब नीचे की तरफ हमें हल्का सा हाई लो का शेप ड्रॉ करना है। तो जहाँ पे हमारी लेंथ ख़त्म होती है वहाँ से हम मार्क करेंगे। तो नीचे से हम फाइव इंचेस पे एक मार्क करेंगे और यहाँ से हम हाई लो का शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने हल्का सा नीचे की तरफ हाई लो का शेप ड्रॉ कर लिया है। इसे हमें कट कर लेना है। तो ये हमने शेप को कट कर लिया है।
इसे हम ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद हमारे पास इस तरह के दो पीस हैं, फ्रंट और बैक दोनों के लिए। अब हमें स्लीव्स को कट करना है तो फैब्रिक को हमने फोर फोल्ड किया हुआ है और ये फोर फोल्ड हमें लेना है अप्रॉक्स नाइन इंचेस जितना। अब यहाँ से हमें थ्री इंचेस डाउन पे एक मार्क करना है और यहाँ से हमारा शेप ड्रॉ करना है और इस पॉइंट तक हम इस शेप को मिला लेंगे। स्लीव्स की लेंथ मैं लूँगी यहाँ पे ट्वेंटी टू इंचेस और यहाँ पे ये हमारे स्लीव्स की चौड़ाई वो मैं लूँगी सिक्स इंचेस। उसके बाद हम दोनों पॉइंट्स को जॉइन करते हुए स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने ड्रॉ कर लिया है, इस पार्ट को हम कट करेंगे। तो ये हमने स्लीव्स को कट कर लिया है, इसे हम ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद हमारे पास इस तरह के दो पीस हैं। अब देखिए नेक को हम तैयार करेंगे। तो नेक के शेप का हमने स्ट्रिप कट किया हुआ है, जिसे हम इसके ऊपर उल्टा रख के सिलाई कर लेंगे। इसी तरह से दोनों नेक में हम इसी तरह से स्ट्रिप को उल्टा रख के सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी है, हल्के हल्के हम नॉचेस लगाएंगे, तो ध्यान रखें कि आपकी सिलाई ना कटे। उसके बाद इस स्ट्रिप को हम बैक साइड पे टर्न करेंगे और बैक साइड पे आपको इस तरह से डबल फोल्ड करना है। तो इस तरह से आप डबल फोल्ड करते जाइए और सिलाई कर लीजिए। इसी तरह से हमें दोनों नेक तैयार करने हैं। तो यहाँ पे हमने नेक को तैयार कर लिया है, मैंने बैक साइड पे डबल फोल्ड कर लिया है। अब हम करेंगे शोल्डर फिटिंग। तो एक राइट पार्ट है जिसके ऊपर आपको दूसरा पार्ट उल्टा रख लेना है और यहाँ पे हम दोनों शोल्डर को मिलाते हुए सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी है। अब हमें स्लीव्स को ज्वाइन करना है। तो राइट पार्ट के ऊपर स्लीव्स को हम उल्टा रखेंगे और दोनों तरफ से सिलाई करके हमें यहाँ पे स्लीव्स को ज्वाइन करना है। और इसी तरह से यहाँ पे भी आपको स्लीव्स को उल्टा रख लेना है और दोनों तरफ से सिलाई करके हमें स्लीव्स को यहाँ पे ज्वाइन करना है। स्लीव्स को ज्वाइन करने के बाद हमें स्लीव्स की बॉर्डर को फोल्ड करना है। तो इसे सिंपली हम बैक साइड पे डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इस तरह से स्लीव्स को ज्वाइन कर लिया है, मैंने इस तरह से बॉर्डर को भी फोल्ड कर लिया है।
मैंने इस तरह की दो स्ट्रिंग्स बनाई हुई है जो हमें स्लीव्स में लगानी है। तो स्लीव्स को हमें रॉन्ग साइड पे इस तरह से टर्न करना है और यहाँ पे हमें सेंटर पे इसे मार्क करना है। तो यहाँ से ऊपर से हमें नाइन इंचेस डाउन पे एक मार्क कर लेना है। ये मार्किंग हम सेंटर में करेंगे। इसी तरह से इस तरह भी ऊपर से जो हमारा शोल्डर का पार्ट है वहाँ से हम नाइन इंचेस डाउन पे एक मार्क कर लेंगे। यहाँ पे हमें इस स्ट्रिंग को लगाना है। तो यहाँ पे आपको सिलाई करके लॉक कर लेना है। उसी तरह से जो तो हमारा दूसरा स्ट्रिंग है उसे हम यहाँ पे सिलाई करके लॉक कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे स्ट्रिंग को फिक्स कर लिया है। अब ये जो हमारा फ्रंट का पार्ट है उसमें हमें पैटर्न करनी है। तो यहाँ पे आप इस तरह से ड्रॉ कर लीजिए। प्लेन कुर्ती को हम इस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं। तो रफली आप इस तरह से पेंसिल की मदद से इसे ड्रॉ कर लीजिए। ड्रॉ करने के बाद यहाँ से हम हैंड एम्ब्रॉयडरी करेंगे। तो इस तरह से ये हमने जो एम्ब्रॉयडरी के लिए जो थ्रेड यूज़ होता है उसे लिया है और इस तरह से आपको नीडल की मदद से जो हमने ड्रॉ किया है उस उस लाइन पे हमें इस तरह से सिलाई करनी है। जो पैटर्न हमने ड्रॉ की है उसके ऊपर आपको इस तरह से जो हमने पूरे पार्ट में हमें इसी तरह से सिलाई कर लेना है।
यहाँ से हम इसे एंड कर लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से हम इसे नॉट कर लेंगे। थ्रेड को यहाँ पे हमें सिक्योर कर लेना है। इस तरह से ये हमारी जो पूरी पैटर्न है उसे हमें तैयार कर लेना है इसी मेथड से। तो यहाँ पे हमने इस तरह से पैटर्न तैयार कर ली है। अब इस तरह के जो लीफ के जो हमारे रेडीमेड पेटल्स है उसे हमें यहाँ पे लगाना है। तो जो हमारे एंड्स है उसमें हम इस तरह के लीफ के जो हमारे शेप के पेटल्स है उसे हम यहाँ पे लगाएंगे और इसे भी हम थ्रेड और नीडल से सिक्योर कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इस तरह से पेटल को फिक्स कर लिया है। इसी तरह से जो हमारे पूरे एंड्स है उसमें हम पेटल से इसे डिज़ाइन कर लेंगे और बीच-बीच में भी हम इस तरह से पेटल्स को लगाएंगे।
थ्रेड और नीडल से हम इसे यहाँ पे सिक्योर कर लेंगे। तो इस पूरे पार्ट में हमें इसी तरह से पेटल को लगाना है। अब हम इस पार्ट को रॉन्ग साइड पे टर्न करेंगे फिटिंग के लिए। तो मैंने इस तरह से रॉन्ग साइड पे टर्न कर लिया है। अब यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे। तो चेस्ट का पार्ट मैं लूँगी यहाँ पे 19 इंचेस। यहाँ पे चेस्ट का जो भी मेजरमेंट है उसे हाफ करके उसमें आपको वन इंच ऐड करना है लूजिंग के लिए। ऊपर से 15 इंचेस पे हमें आएगी कमर की चौड़ाई, वो मैं लूँगी 16 इंचेस। यहाँ पे भी आपको हाफ करके वन इंच ऐड कर लेना है लूजिंग के लिए। उसके बाद हम दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेंगे और इस पॉइंट को हमें क्रॉस में एक्सटेंड कर लेना है हमारी लेंथ तक। स्लीव्स की चौड़ाई मैं लूँगी यहाँ पे फाइव एंड हाफ इंचेस और इस पॉइंट को हम यहाँ तक एक्सटेंड कर लेंगे। उसी तरह से दोनों स्लीव्स की हम फिटिंग करेंगे। तो इस पूरे पार्ट में हमें सिलाई कर लेना है। तो ये हमने फिटिंग करके राइट साइड पे टर्न कर लिया है। अब हम लास्ट में नीचे की बॉर्डर को फोल्ड करेंगे। तो इसे सिंपली हमें बैक साइड पे डबल फोल्ड कर लेना है। तो इस तरह से आप डबल फोल्ड कर लीजिए और सिलाई कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने बॉर्डर को फोल्ड कर लिया है और ये जो हमारा पूरा पार्ट है उसमें हमें पेटल से इसे डेकोरेट कर लेना है। और जो हमने स्ट्रिंग अंदर की तरफ फिक्स किया था उसे हमें इस तरह से बाहर की तरफ निकालना है और यहाँ पे आपको बटन की मदद से इसे सिक्योर कर लेना है। यहाँ पे हम इसे इस तरह से सिक्योर कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इस तरह से स्लीव्स को फिक्स कर लिया है और यहाँ पे मैंने इस तरह से पेटल से इसे डेकोरेट कर लिया है। और फाइनली इसी के साथ ही हमारी डिज़ाइनर कुर्ती बिल्कुल तैयार है। गाइस, तैयार हमारी designer kurti for regular wear use. अगर आपको हमारी डिज़ाइन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और गाइस अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ उस बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारे आने वाले कोई वीडियोस को मिस ना करें। Thanks for watching, bye bye.